असलाम अलेकुम दिस आमेर रफीक फ्रॉम 5G प्रॉपटीज दा प्लैटिनुम सेल्स पार्टन ओफ लाहॉर स्मार्ट सिटी एंड केबल स्मार्ट सिटी ओवर्सीज इस्ट सेक्टर एच के हवाले से आज एक्स्क्लूजव ब्रेकिंग नियूज अपसाद शेर की जा रही है फाइनली अप्रॉक्सिमेटि 50% एरिया जो के एक्वाइड हुआ हुआ है सेक्टर एच का उसके उपस सेवरिश का काम शुरूर हो चुक है बाकेस्तर प्लैन पर सेक्टर एच की लोकेशन बड़ी प्राइम है जिसके लेफश साइड पे मेन हाइराइज कमर्श्यल्ज़, राइट साइड पे लीनियर पार्क और उसके राइट साइड पे सेक्टर डी, ट्रिभलिस हॉम्स का ब्लॉक है पाकिस्तान में हमेशा से ही कहीं पर भी Compact Land लेना एक बहुत बड़ा चैलेंज है और यह चैलेंज Capital Smart City स्लोली स्लोली पूरा करता जा रहा है उसी चैलेंज की एक कड़ी को मुकमल करते हुए Sector H Overseas East का Capital Smart City ने Sivris का काम शुरू कर दिये जिन आजरीन को नहीं पता Sector H का उनको बताता चलूँ Sector H 5 मरला का Block है जिसमें कुछ Cuttings 7 मरला की है जिसके Left Side पे Boulevard पे 8 मरला के Commercials है और उसकी Back Side पे 6 मरला के Commercials है इसी तरह इसकी Right Side पर Linear Park Facing 8 मरला कमर्शल भी मुझूद है अभी तक Sector H की जो Streets मुकमल हुई है उन में Streets No.7, Streets No.6, Streets No.5 और Streets No.4 वो Streets हैं जिनका मुकमल काम हो चुक है इसी तरह Streets No.2, Streets No.3 और Line No.2 पे काम चल रहा है और यह जो पैच आप देख रहे हैं ग्रीन कलर में वो है मस्चिद और कुछ Lane No.1 के Commercials हैं जो के इस ग्रीन पार्ट में Effected है और यह जो सेवरेच का काम होता हुआ आप यह स्ट्रीट No.7, 6, 5, 4, 4 पर हो रही है Capital Smart City की Management की एक बात की आपको दाज जरूर देनी पड़ेगी के जहाँ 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 इनके पास जमीन एक्वाइड होती जा रही है वहाँ पे बहुत स्पीड से यह development का का काम कर रहे है Capital Smart City का इस ताम सबसे बड़ा चैलेंज इसकी जमीन एक्वाइरेशन ही है ना ही नेवरिंग में housing projects हैं ना ही कोई external factor है Sector H की मैंने हर माँ एक development वीडियो बज़ूर बनाई है इसलिए इसकी 2-3 माँ के अंदर जो आपने development progress देखी है यगीना Capital Smart City की management इसमेदात की मुस्तहिक है आए Capital Smart City का map गूगल अर्थ पर रखके देखते हैं Sector H पे किस street पे या किस lane पे कितना काम हुआ है यह आप देख सकते हैं Sector H के साथ बिलकुल left side पे high rise commercials और इसके साथ sector commercials और right side पे linear park और इसके साथ sector D overseas east का जबान पर इतबार नहीं तो क्या हुआ गूगल अर्थ तो जूट नहीं बोलता ना जनाब आप देख सकते हैं अपनी screen के उपर कि approximately 70-80% residential plots के उपर काम हो चुक है सकते हैं और सकते हैं जनको सब्सक्राइब करना पर आए वो हैं commercial plot के investors की हर वीडियो में मुझे बहुत ज़्यादा प्यार मिला है बहुत ज़्यादा स्पोर्ट मिला है इसी स्पोर्ट को काई मोदाइम रखें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें यही जो चैनल स स्मार्ट सेटी acquired करने में नकाम रहा है sector H का जब आप रीसेल में चीज़ें लेते हैं तो आपके पास unlimited options होते हैं तो मेरे ख्याल में रीसेल में जब भी आपने कोई चीज लेनी हो तो हमेशाब possessionable या वो एरिया लें जहां पर जमीन acquired हो बनिस्बत कि वो एरिया के जहां पर जमीन acquired ना हो और आपका वेटिंग पीरिड ज्यादा हो जी वी और यह थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चनल को subscribe जरूर कीजिएगा because यही मेरी motivation है for free consultancy 0331-344-004